Hello everyone, my name is Smith and you are watching technical government job all over India YouTube channel आज की वीडियो आपके लिए बहुत जादा interesting and important होने वाली है because IBM की तरह से बहुत बढ़िया weekends is out के जा चुकी है वो भी document verification का आपका जिरफ इसमें work रहने वाला है किस तरीके से apply करना है, क्या के eligibility रहने वाली है हर एक चीज़ को हम detail में, brief में cover करने वाले है तो आपने वीडियो को starting से end तक जरूर देखना है अगर आप चैनल पर first time आई हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक update आप तक time पर पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को subscribe करके, bell icon को press करके all पर click करना, तांकि हर एक update आप तक time पर पहुंच जाए बाकि इस update के इलावा और भी काफी सारे department है जिनकी vacances आउट की जा जुकी है तो आप अपनी qualification, अपनी city या फिर district के accordingly हमारी official website www.clory.com पर visit करके information लेकर apply कर सकने हैं website का link आपको description में दे दिया गया है आप देख भी पा रहे हैं अगर आप इसको google पे type करेंगे ना तब भी आपको first number में हमारी official site मिल जाएगी चले ज्यादा time मा लेते हुए बात करेंगी latest work from home job opportunity के बारे में जहां पर कोई fee आपको pay नहीं करनी है ना आपका इसमें कोई exam होने वाला है सबसे अच्छी बार 5 days working आपके इसमें job रहने वाली है जिसमें Saturday and Sunday का आपका इसमें off रहने वाला है so without exam hiring है आपको applies के लिए जरूर से करना है और urgent hiring आईए IBM के बारे में आप सारे aware होंगे MNC company है IBM में आप में से बहुत सारी candidate है जिनका dream होगा कि हमने IBM में work करना है तो यह बहुत बढ़िया profile के लिए vacances है और first time में आई हुई है तो मैं आपको हर चीज लिटेल में बताऊंगी website पर चल कर कैसे आपको इसके लिए successfully apply करना है ध्यान से समझना apply कैसे करना है क्योंकि सारी चीजे उसे पर आपके depend करती है और immediate and urgent hiding जी आपकी होने वाली है तो इन vacances के लिए package के गरम बात करें 4 lakh per annum तक का आपका इसमें package रहने वाला है job profile के बात करें मैंने आपको पहले भी clear किया document verification के आपके ये job रहने वाली है सो काफी अच्छी opportunity आपके लिए आ चुकी है इससे पहले मैंने चैनल पर एक वीडियो और upload के थी जो की tech में हिंद्रा की है जिसमें 12th pass, graduate, post graduate सब के लिए vacances आउट की जा चुकी है 1400 plus vacances उसमें आउट होई है चैनल पर आपको second number पर हो वीडियो मिल जाएगी community tab में भी मैंने आपको उसका link प्रवाइड कर दिया है उस वाले वीडियो को भी जरूर से अभी जाकर चेक करके apply कर लेना क्योंकि उसमें भी आप में से बहुत सारी candidate eligible होने वाले है तो फिलहाल हम IBM की recruitment के बारे में बात करें है इसमें अगर हम बात करें आपका क्या work रहने वाला है job profile में आपको बता दे document verification की रहने वाली है बट इसमें आपका work क्या रहने वाला है तो इसमें क्या के customer या client के जो भी documents होंगे आपको क्या करना है उनको cross verify करना होगा जिसमें अधार card होगे आप, pan card होगे जो भी required documents होगे entry level की profile है any freshest candidates में apply कर सकते हैं आप किसी भी age group में आते हैं आप apply कर सकते हैं age आपकी minimum के अगर बात करें 18 plus होनी चाहिए तो अगर हम बात करें इसमें post का क्या name है तो analyst risk and compliance की यह vacances है जिसमें आपका सारा का सारा जो work है वो documents से related रहने वाला है हर चीज company आपको यहाँ पर बताएगी हर training आपको यहाँ पर दी जाने वाली है और during training भी आपको salary इसमें pay की ही जाती है सबसे important बात तो मुझे यही लेगे कि MNC company में hiring है बहुत सारी candidates आप में से जिनके मेरे पास comments आते दे कि IBM में entry level के job कब आएगी तो आपके लिए बहुत अच्छी opportunity आज चुकी है apply आपको इन vacances के लिए जरूर करना होगा इसके बाद यहाँ आप इन्होंने clearly mention किया हुआ multiple state के लिए यह vacances है इंडिया में तो यह hybrid job आपकी रहने वाले जिसमें work from home and work from office दोनों तरीके से रहने वाली है two days आपके यह office job रहने वाली है three days आपके यह work from home job रहने वाली है so इसमें बहुत सारी location है जिसमें इंडिया में weekends is out हो चुकी है अगर इसमें आपके location mention नहीं होगी ना तब भी आप इसमें job कर सकते हैं बताओंगे किस तरी के से आगे उससे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं apply कैसे करना है बाके चीज़ें बाद में discuss करेंगे selection and joining कैसे होने वाली है कैसे आप हर एक location से इसके लिए apply and अपने work कर सकने है so apply के लिए मैंने आपको description में पहला link provide कर दिया click करेंगे निया interface open हो जाएगा last में आपको तेखने को मिल जाते है required link जिसमें आपको click करना है पहले ही link पर apply online के लिए so apply link पर click करने के बाद यह वड़ा interface आपके सामने ओपन हो जाएगा यहाँ पर देखिए इन्होंने post mention क्यों है जिसके बारे में मौलरी discuss कर चुके है यहाँ पर clearly describe क्योंको है multiple state में यह requirement है multiple cities में और हर कोई आप में से इसके लिए apply कर सकते है पॉजिशन टाइप में भी आप देख सकते हैं entry level की यह vacances रहने वाली है और regular मतलब आपके यह permanent job रहने वाली है तो काफी सारी candidate आप में से इसके लिए eligible होने वाले है उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इनके बारे में अगर आप कुछ भी सर्च करना चाहते हैं वैसे तो IBM के बारे में कुछ जरूरत भी नहीं है आपको about IBM में वैसे आप सर्च कर सकते हैं देख सकते हैं किस तरीके से IBM work करता है इसके इलावा location statement में आप check कर सकते हैं और लास्ट में यहाँ आपको apply now की option मिल जाते है apply करने के लिए तो हम इस option पे पहले क्लिक कर लेते है apply करने के लिए तो जैसे हमने क्लिक किया थोड़ा सा time लेता है processing में इस तरीके से आपके सामने interface open हो जाएगा इसको आप mobile से भी apply कर सकते हैं आप जम नहीं हुआ तो आपको desktop screen अपने select कर लेनी है अब आप ध्यान से समझना इसके लिए apply कैसे करना है मैं screen को थोड़ा zoom कर देते हूँ ताकि कोई problem ना आए आपको अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑप्शन आप देख पा रहे है resume की choose file पे आपको यहाँ पर click कर देना है click करने के बाद जहां पर भी आपने resume रखा हुआ है वो आपको यहाँ पे simply upload कर देना है अब यहाँ पे देखिए first name mention करना है जहां जहां पी इन्होंने star field mention की होई ना आपको यहाँ पे अप्शन मिल जाती है जिस भी एरिया के लिए आप इंटर्स्टेड आप वहाँ पे कर सकते हैं क्योंकि यह mandatory field कुछ भी आप स्लेट कर सकते हैं और यहाँ पे प्रैफर्ड लेंग्विज में यह mandatory नहीं है क्योंकि यहाँ पे star mention नहीं किया हुआ है फिर भी अगर आप करना चाहते हैं आप जो भी इंडिया रहेगी तो यहाँ पर आपको ज्वाइन पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर एक option आपको मिल जाते हैं no thanks continue to apply यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है तो क्लिक करेंगी कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा आप यहां पे देख भी पा रहे हैं यह वाला इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा अब लास्ट में आपको क्लिक करना है अप्लाई टू जॉब के लिए आप सिधा यहां से भी अप्लाई कर सकते हैं जो जो प्रसेस मैंने आपको पहले बताया है आप अपनी इमेल इडी पासवर्ड मैंशन करके सिधा लोगिन होगे अप्लाई कर सकते हैं तो लोगिन आप कर पाएंगी अगर आपने आपको रेजिस्टर किया हुआ है अगर नहीं गया है तो यहां पर सेक्विड ऑप्शन आप देख पारें डॉन्ट हैव एन एकाउ सब्सक्राइब कर सकते हैं उसके बाद आप कॉंटिन कर सकते हैं अब आपको लोगिन कर लेना जो आपने इमेल इडी यहां मैंशन कि और पासवर्ड रखा है बस वही फिल करके आपको अप्लाई करना होगा अब अपना नेम कॉंटैक्ट नंबर अल्टरनेट कॉंटैक्ट सब्सक्राइब इमेल इडी क्या है क्वालिफिकेशन किया कब पासओ अपको है कहां से पासवर्ड किया जो जो रिटेस्ट आप से मांगी जा रहे है अपको फिल करके समिट कर देना होगा जये से मैं आपको बताई को फॉलो करते हुए आपको अपलाइक करना होगा और जै जिसमें आपको 2 days work from office रहेगा, 3 days work from home कर सकते हैं तो package बहुत बढ़िया है, I don't think relocate होने में आपको कोई problem होगी तो आपको ज़रूर करना है, any graduate candy vacances के लिए eligible है और apply कर सकते हैं कोई experience नहीं मांगा गया है, clearly इन उनने मैंशन किया है, 0-1 year का experience है, आप apply कर सकते हैं किसी को गर 1 year तक का है, वो भी आपर apply कर सकते हैं तो बाकिया आपको कोई भी doubt है, आप comment section में comment करके पूछ सकते हैं इसके इलावा tech em की job को ज़रूर चेक कर लेना चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे, next video में नई information के साथ, thanks और watch